खगड़िया में छठ पूजा के दौरान पानी में डूबकर दो बच्चों की दर्दनाक मौत हो गई। खगड़िया के अलग अलग इलाके में अर्घ्य देने के दौरान बच्चे पानी में डूब गए। बेलदौर थाने के रुक्मिनिया गांव में एक बच्चे की मौत पानी में डूबने से हो गई। आठ साल के बच्चे की लाश मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया। छठ के दिन ही हुए इस हादसे से गांव में मातम पसर गया। मृतक की मां और परिजनों को भरोसा ही नहीं हो रहा था कि उनकी आंख का तारा इस तरह से उनसे हमेशा के लिए दूर हो जाएगा। वहीं दूसरी घटना मोरकाही के रसों गांव में चौदह साल की एक लड़की की डूबकर मौत हो गई। बागमती नदी में सुबह का अर्घ्य देने के बाद नहाने के दौरान लड़की पानी में डूब गई। मृत लड़की के शव की तलाश की जा रही है। गांव के लोग बागमती नदी में शव की तलाशी में जुटे हैं। स्थानीय गोताखोर भी लड़की के शव की तलाश में जुटे हैं। वहीं मोरकाही थाने की पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। प्रशासन ने एसडीआरएफ की टीम को भी मदद के लिए बुलाया। मृत बच्चे की शिनाख्त लक्ष्मी कुमारी के तौर पर की गई है। छठ के मौके पर हुई दर्दनाक घटना से परिवार में कोहराम मचा हुआ है। नदी में उतरने के दौरान अगर परिजनों ने सावधानी बरती होती तो इस घटना को टाला जा सकता था। पंजाब केसरी टीवी के लिए खगड़िया से अमित कुमार की रिपोर्ट।